नमस्कार, this is Sabyasachi working in one of the public sector general insurance company. अगर इस चैनल पे आप पहली बार आए हो तो इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को भी लाइक कर देना, अच्छा लगेगा, ठीक है। तो जिस बात पे अभी हम चर्चा करने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है गाइस कि अभी SBI का जे का जो डेट्स है ना, ये न्यूज़ मार्केट में निकल के आ रही है। बहुत से यूट्यूबर ने या बहुत कोई आप में से भी बहुत किसी को पता होगा कि SBI जे का डेट है आपका टेंथ, इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन, ऐसा बता रहे हैं लोग कि SBI ने लैब बुक कर लिया है। तो इसी पे मैंने अभी वीडियो लेट से मैं क्यों अपलोड कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने मुझे जब ये न्यूज़ मिली, बहुत से यूट्यूबर की वीडियो से मैंने देखा, जब मुझे ये न्यूज़ मिली तो मैंने पहले ये अपने सोर्सेज से कंफर्म करना चाहा कि पहले अपने सोर्सेज जो tcs या जो बाकी गवर्नमेंट सेक्टर में है, मैं वहाँ से कंफर्म करना चाहा कि एक्चुअल में वो एग्ज़ाम हो रहा है कि ये वैसे ही अफवाह है। तो देखो, बात ये सौ टका सही है कि आपका एग्ज़ाम जो है ना, tcs ने लैब बुक किए हुए है। ये बात सौ टका सही है कि tcs ने अपना लैब उसका बुक हो चुके हैं दस को, ग्यारह को, बारह और तेरह को, ये चार डेट्स के लिए उसके लैब बुकड है। अब एक प्रोसीजर आप समझो, प्रोसीजर क्या होता है ना कि जब भी कोई बड़ा ऑर्गेनाइजेशन जैसे SBI, नाबार्ड या कोई भी ऐसे जैसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन अपने एग्जाम कंडक्ट करवाते हैं ना, तब वो पहले से नहीं बताते एक महीने पहले कि आप, मैं SBI मेरा एग्जाम इस डेट को कंडक्ट होने वाला है तो आप मेरा लैब अभी आप अपना लैब दे दो, मैं बुक कर देता हूँ। सबसे पहली बात ये हो जाती है, ये कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से होता है। जैसे SBI, जैसे ibps और tcs के बीच कॉन्ट्रैक्ट हुआ है ना कि ibps के सारे एग्जाम tcs कंडक्ट करवाएगी, तो क्या होता है जब ibps को लगता है कि नहीं अभी एग्जाम कंडक्ट करवाने वाली है, तो क्या करती है वो tcs के टॉप ऑफिशियल से, tcs के टॉप ऑफिशियल से वो बात करती है कि अभी इन डेटों के लिए, जैसे अभी जो निकल के आ रहा है ना दस, ग्यारह, बारह और तेरह को ना, इन डेटों के लिए आप अपने लैब हमें दे दीजिएगा, आप अपने लैब फ्री रखिएगा। लेकिन ये टॉप ऑफिशियल में होता है। और फिर tcs क्या बोलेगी ना, जब tcs अपने लोअर या जो एग्जाम में जो आप इन्विजिलेटर देखते हैं ना, उनको ये बताती है कि आप इन डेटों में आपका लैब बुकड है, इन डेटों में आपका ड्यूटी है, लेकिन किस एग्जाम के लिए कब एग्जाम है वो कुछ भी चीज़ें, सारी चीज़ें कॉन्फिडेंशियल रहती है। तो ये बात यहाँ से पता होगा कि SBI के लिए या कि क्या के लिए वो नहीं पता, लेकिन लैब बुकड है वो मैंने सोर्सेज से कंफर्म किया, ये पहली बात हो गई। अब दूसरी बात देखो, अगर लैब बुकड है, लैब तो वैसे ही बुक नहीं करेगी ना, कोई काम के लिए तो लैब बुकड होंगे ना। अब देखो लैब अगर बुकड होंगे तो यहाँ पे एग्जाम होंगे। अब एग्जाम की भी अगर बात करें ना, अगर आप थोड़ा सा पीछे जाओगे ना तो आप देखोगे कि एग्जाम, दो एग्जाम नाबार्ड का अगर आपको याद होगा ना, नाबार्ड का ग्रेड ए का एग्जाम था शायद, तो वहाँ का ना वो भी बोल रहे थे कि टेंथ और इलेवन, टेन और इलेवन, थर्टीन फोर्टीन नहीं, टेन और इलेवन को वो बोल रहे थे कि अपना एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे। लेकिन अभी तक नाबार्ड के तरफ से ना SBI की तरफ से कोई भी ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है। लेकिन हालांकि जैसे कि ये चार डेट्स निकल के आ रहे हैं ना, तो 99% ना पक्का है कि आपका एग्जाम SBI जे का एग्जाम ही है दस, ग्यारह, बारह और तेरह को। जैसे मैंने पहले वीडियो में भी मैंने प्रिडिक्ट किया था कि दस तारीख से एग्जाम हो सकता है। तो ये रह गई पहली बात कि आप अभी फाइनल बेल बच चुका है, दो या एक या दो दिन के अंदर ना आपका ये नोटिफिकेशन SBI जारी कर देगी कि उसका एग्जाम दस तारीख से है। ये लगभग लगभग अभी तय है, मैं बिना श्योरिटी के कोई भी बात नहीं बोलता हूँ, ये लगभग तय है कि दस तारीख से एग्जाम है, पहली बात।
दूसरी बात देखो, अभी आपके पास टाइम बहुत बहुत कम है, बताना पड़ रहा है मुझे, लेकिन ये सत्य है कि आपके पास अभी टाइम बहुत कम है। क्योंकि देखो एक बार प्री प्री निकल गया ना, प्री के बाद आपको मेंस के लिए एकदम टाइम नहीं मिलेगा, क्योंकि पहले प्री कंडक्ट करवाएगा, प्री का प्रोसीजर खत्म करते करते रिजल्ट निकालते निकालते ना आपके पास एक हफ्ते का टाइम बचेगा मेंस के लिए। तो अभी मेरे भाई जो भी तैयारी कर रहे हो बहुत जान लगा के पढ़ाई करो, ये थोड़े से टाइम ही है आपके। यहाँ पे अगर एक्सेल कर गए ना, यहाँ पे अगर एग्जाम निकाल लिए तुम ना, पूरी ज़िंदगी की आराम है, पूरा ज़िंदगी सेटल हो जाएगा तुम्हारा, ठीक है। तो इसी बात के साथ मैं आप लोगों से विदा लेता हूँ। याद रखना डेट 10, 11, 12 और 13 को ये चार डेटों में एग्जाम होने वाले हैं, मोस्ट प्रोबेबली इसी डेट पे एग्जाम होंगे। तो आप पढ़ते रहो, अपनी पढ़ाई जारी रखो और लास्ट टाइम में ना अपना जी जान दे के दे दो, ठीक है। तो thank you for watching, bye bye.